चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे आपके NCRT बुक्स के बारे में इसमें हम लोग कक्छा 11 वी की राजनीतिक सिध्धांद पहली बुक्स जो पॉलिटी की है उसे हम लोग कवर कर चुके हैं जो दूसरी वुक्ती भारत का समिधान सिध्धांद और विवार इसके हम लोग तेन चर्टर अभी तक देख चुके हैं आज बात करेंगे हम लोग कारिपालिका के वारे में और याद रखिए अगर आप लोग सिविल सर्विस या किसी स्टेट की PCS की एक्जाम की तैयारी कर तो आप लोग NCEIT समय रहती हुए पढ़ लें क्योंकि इनके विना कुछ नहीं उखनने वाला है तो इससे अच्छा है कि समय रहती हुए से कवर कर लें आप लोग और एक बात याद रखिए कप्छा चटवी से लेकर कप्छा दसवी तक कि जो भी आपकी सिविल सर्वेस य कुची बनी हुई है आपकी NCEIT किताबों का पूंट संगरे के नाम से उसी में डले हुए है और याद रखिए देखिए टाइम लगेगा मुझे कवर करवाने में हो सकता है कि जान्दा लंबा समय लग जाए क्योंकि अभी आपकी 11 की कुछ बुक्स हैं 12 की कुछ बुक्स ब डाल देगे जो बुक्स आपके लिए चरूरी है और भी जो मात्पून बुक्स होती है उनकी PDF भी आपकी टेलिगराम पर डाल देता हूं वहां से आप लोग डाउन लोड कर देजे तीन सब्द आप लोग हमेसा सुनते रहते हूंगे कारिपालिका विधायका और नियायपा करेंगे आप सभी लोग जानते हैं कि जो हमारे राज जी कहने के मतलब है भारत ही कह देते हैं एक बार राज को या देश कह दीजिए आप लोग जो भी आपको कहना है तो इसमें आप देखेंगे जो भी आपकी सकती है इन्हें तीन अंगों में बाटा गया है कारपालिका बिधायका और नियाएपालका अब आपके मन में सवाल आता है कि नियाएपालका आखर क्या है तो आपको इसके नाम से ही मालू चलता है नियाएपालका की कि इसका सीधा सा काम होता है कि नियाएदिलाना क्या करना नियाएदिलाना कि आपके समीधान में जो कानून लिखे हु हो गया राजसभा हो गया ठीक है फिर आप देखते होंगे कि एक सब्द आता है आपका क्या कारिपालिका इसमें आप क्या आते हैं जैसे राश्पती उपराश्पती और उपराश्पती को जो साहधा करने के लिए असलाय देने के लिए अध्यक्ष के रूम में पिधार मंतरी और मंतरी परिशद होती है उसे आप क्या कह देते हैं कारिपालिका ठीक है चलिए अब हम लोग कारिपालिका के बारे में बड़े विस्तार से बात करते हैं बस आपको बड़े ध्यान से सुनना है और या पिर आप पढ़ रहे हैं अगर बुक्स तो बड़े ध्यान से आप लोग बुक्स पढ़िए एक से दो बार आप लोग पढ़ेंगी सब कुछ समझ में आ जाएगा लेकिन बहुत ही महत्पून टॉपिक हैं इन्हें छोड़के मत जानन आप लोग कवर जरूर करना आप लोग बिधायका, कारपालिका और नियापालिका सरकार के तीन अंगें ये तीनों मिलकर सासन का कार करते हैं तथा कानूर विवस्था बनाय रखने और जन्ता का कल्यान करने में योगदान भी देते हैं आपके समिधान यह सुनिचित करता है कि ये सभी एक दूसरे सिताल मिल बनाकर काम करें और आपस में संतुलन बनाय रखें संसदिये विवस्था में कारपालिका और विधायका एक दूसरे परासरित भी होते हैं विधायका कारपालिका को ना किवल नियंतित करती है बलकि उससे नियंतित उससे नियंतित भी होती है इस अध्याय में हम सरकार की कालिपालिका की संगठन सरचना और कारियों का अध्यन करेंगे इस अध्याय में हमें यह भी पता चलेगा कि पिछले कुछ समय में कि राजनितिक विवहार की कारण इसमें क्या परिवर्टन हुआ है इस अध्याय को पढ़ने के बाद आप क्या-क्या समझ पाएंगे संसदिय और राष्टपती पिनाली की कारवालिका में अंतर कर सकेंगे कई ही देशों के एक नने से आपको राजनीतिक विवस्था के बारे में मालू चलेगा स्री लंका में क्या है, इंग्लेंड में क्या है, अमेरिका में क्या है, चाइना में क्या है इस सब के बारे में आप लोग जान सकेंगे भारत के राष्टपती की समिधाने की स्तिती को भी आप लोग समझ पाएंगे मंदिरी परशद की सरचना और कारियों के बारे में भी आप जान पाएंगे पिसासनिक मसेनरी की महत्त और कारियों के बारे में आप लोग समझ पाएंगे मुझे लगता है कि आप समझे कि केबल NCEIT कप्छा 11 के जो बच्चे हैं उनके लिए नहीं सिविल सर्विस के जो भी तैयारी कर रहे हैं या किसी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनी के लिए जरूरी नहीं है मुझे लगता अगर भारत में आप रह रहे हैं आपकी राजनीती में थोड़ी सी भी दिल्चस्पी है, तो आपको भी मुझे लगता है कि इनके बारे में सबके बारे में मालू होना चाहिए, कि आप जन्ने दाओं को चुनते हैं, फिर आप पिधानमंद्री की बात कर ले, इनको किस तरह से चुना जाता है, इनका काम क्या होता है, ये हैं क्या आखिर, समय रहे हैं आप लोग, इसके बारे में तो मुझे लगता हैंगी, सबको मालू होना चाहिए, सबसे पहले बात करते हैं हम लोग कारपाली का, आखिर है क्या, सबसे पहले एक उधारन लेते हैं हम लोग, आपकी स्कूल में कि पिसासन का प्रमुख कौन है? किसी स्कूल या बिसुविद्यालाय में मत कुन नेड़ए कौन लेता है? किसी संगठन में किसी पदाधीकारी को नेड़ए लेना पढ़ता है, उसे लावू करना पढ़ता है. हम इस के रिया को पिसासन या प्रवंधन कहते हैं लेकिन पिसासन के लिए संगटन के सीज़ पर एक ऐसा समोह होना चाहिए जो बड़े या नीतीग नेड़ा ले सके और देन एक पिसासनिक कारियों की देख रेक और उनमें ताल में कर सके ऐसे हर संगटन में कुछ लोगों का एक समोह होता है ये लोग उस संगटन के कुछ मुख पिसासनिक या कारिपालिका अदिकारी की रोव में काम करते हैं आपने साथ बड़ी कंपनी और बेंकों और दोगे काईयों की पिसासनिक अदिकारी की बारे में सुना हुआ उन में से कुछ पदादिकारी नीतियों, नीमों और कायदों के बारे में नेरे लेते हैं, तो कुछ उसे संगठन में लागू करने करते हैं, और कारिपालिका का अर्थ ब्यक्तियों के उस सम्हू से, जो कायदे कानूनों के संगठन में रोजाना लागू करते हैं, खेर छोड सखब्ध आपध्य चत्र बनता है लेकिन भू किस की चलाया पर करता है सभी चय को भी चाथ होता है उन्ही की सलाय पर एक तरह से तो आप इसी उन्हीवर करते हैं सरकार की मावले में obserimanay बैद में तै करती है, दूसरी उसे लागू करने की जिम्मेदार इन आती है, सरकार का वखालिका जो इन नीवो कायदों को लागू करता है, और आती है कारफालिका की पिरम कारे किया है अक़ित तो देश होता है समझ रहा в अप लोग एस networks यह केंने का मतलब है कि भारत सबसक्राइब कर देश होता है तरहें कि या फिर आप लोग इसे ही राष्ट कह देते हैं देस कह देते हैं ठीक कुछ देसों में आप देखेंगे राष्टपती होता है तो कहीं आपको चांसलर देखने को मिलेगा कारपालिका में केबल राष्टपती पिधान मंत्री या मंत्री ही नहीं होते हैं बलकि इसक जरकार की सभी नीतियों के लिए उत्तरदाई होते हैं, लेकिन जो लोग रोज रोज के पिसाजतन के लिए उत्तरदाई होते हैं, उन्हें इस्थाई कारपालिका कह देते हैं, एक तरह से आप समझें, कि नेता क्या है, नेता तो 5 साल बाद बदल जाएंगे, जहां 6 साल का ट तो आप बहतर काम कर पाएंगे वह बहतर एक तरह के उन भ। भारत और फ्रांस दोनों ही देशों में पिधान मंत्रि हैं पर उनकी भूम क्या है अलग-अलग हैं ऐसा क्यों। आप लोगों के एक उधारन बत देता हूं। आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे यहां राष्टपती नाममाद का राष्टपती है। एसा नहीं है कि राश्टपती कुछ ही अपने मन से कलते रहे हैं क्यों ना मत का कह रहा हूं है क्योंकि आपने देखा होगा कि केंद में जिसकी सत्ता होती है एक तरह से उसी का राश्टपती होता है जिसके पास बहुमत होता है राजसभा लोकसभा और विधानसभाओं में उ लुकाओं जिस पारिटी ने उसे राश्क्ति बनाया हूँ उसकी तरफ रहता है में सब ठीक है और इसी के दूसरी तरफ आप जाई एंग्लेंड में माप करिए USA में USA में आपको देखने को मिलेगा कि राश्क्ति मैन होता है सबसे सकती साली एक तरह से आप कह सकते हैं कि प्रवावकारी उसके जो भी नेड़ होते हैं वहां के राश्क्ति साथ की देखने को मिलते हैं अभी आपने देखा है 2016 से आप लोग बराबर जेल रहे हैं एक तरह से अमेरिका के डॉनल्ड ट्रंप ने किस तरह के नेड़ लिये है उसका प्रवाव दुनिया पर किस तरह स समझ सकते हैं तो कई जगे आपको देखने को मिलेगा कि राश्पती और राश्पती में सकतियां कई जगे आपको देखने को मिलेगा पिधान मंत्री में सकतियां एक तरह से अगर कहने के लिए कह सकते हैं आप लोग कि हमारे यहां की पिधान मंत्री की सकतियां और अमेरिक बिजाशना था इन की सूची सुची बनाए जिननों ने उसमें पर भाग लिया क्या आप सोच सकते हैं कि k interfering उन्हीं लोगों ने भाग लिया है ? इसमें इन में से कुछ देसों की कारपालिकाओं की प्रक्ति पर प्रिकार्श डालेंगे अमेरिका में अध्याक्षात्मक विवस्ता है और कारकारी सक्तियां राश्टपती के पास होती है कनाडा में संसदिये लोक्तंत और सम्मिधानिक राश्टंत है जिसमें महारानी एलीजाविट दुदिय राज जी की पिधान और पिधान मंत्री सरकार का पिधान होता है फ्रांस में आप देखेंगे राज़पती और पिधान मंत्री अर्ध अध्याचात्मत विवस्था के इससे ही है राष्टपती पिधान मंत्री और अरण मंत्रीओं की निवतीग करता है उन्हें पद से हटा नहीं सकता है क्योंकि विस संसद के पिती उत्तरदाई होते हैं जापान में अगर हम लोग देखने तो संसदीए विवस्ता है जिसमें राजा देश का और पिधान मंतरी सरकार का पिधान होता है और वही इटली में लोग देखें तो संसदिये विवस्ता है जिसमें राष्टपती देश का और पिधान मंतरी सरकार का पिधान है एक तरह से आप कह सकते हैं इटली जैसी विवस्ता हमारे है रूस में एक अध्याक्षा रत्मक विवस्ता है जिसमें राक्तपती देश का पिधान होता है। वह नेड़े लिया, वहां तो आपने देखा वहां राष्ट्पती साहब हमेशा उभर के आते हैं एक तरह से, ठीक है? अगर बात करें अध्याक चात्मक विवस्था में, राष्ट्पती, राज्यो और सरकार दोनों का ही पिधान होता है, इस विवस्था में सिध्धान और विवाद दोनों में राष्ट्पती का पद बहुत सक्तिसाली होता है, ऐसी विवस्था आपको अमेरिका, ब्राजील और ग्लेटें अमेरेका, यह अध्याख्चात्मत विवस्था के उधारन है अगर कहीं हाथ लिखने के लिए आता है या फिर आपका प्यारक्षा में Questions पूंचा जाता है या कहीं भी पूंचा सकता है तो आप इन तीनों के उधारन दे सकते हैं ठीक है? अमेरिका ब्राजी लेटेन अमेरिका संसदी विवस्था में पिधान मत्री सरकार का पिधान होता है और अधिकतर संसदी विवस्थाओं में एक राश्टपती या फिर राजा होता है जो देश का उपचारिक या नाम मात का पिधान होता है इस बिवस्था में राश्टपती या राजा की मुंक्या मुक्यता आलंकारिक होती है और पिधानमंत्री तथा मंतिमंडल के पास बास्तुरिक सकतियां होती है और जर्मनी, इटली, जापान, इंगलेंड और पुर्दगाल आधी देशों में यह बिवस्था आपको देखने क मिलेंगे, लेकिन संसरी बिवस्था के विपरीत उसमें राश्टपती को देनीकारियों के संबादन में मत पूर्ट सकती है और इस बिवस्था में कभी-कभी राश्टपती और पिधानमंती दोनों ही दल के हो सकते हैं और लेकिन जब कभी बे अलग-अलग दलों के होते है तो उनमें आपसमे भिरोध हो सकता है फ्रांस रोस और स्रीलंका में ऐसी विविस्था आपको देखने को मिलेगी एक बात आपको बताओं कुछ समय वहले आप लोगों ने सुना होगा स्रीलंका किसकी बात करा हूँ मैं स्रीलंका एक बार देख लीजे वैसे हम लोग वाल्ड मैप को कवर किया हुआ था हम लोगोंने सब कुछ बता चुका हूँ, सभी देशों के बारे विस्तार से हम लोगोंने बात किये मुझे नहीं लगता है कि अगर आपको भूगोल से, विस्त के भूगोल से जब सभी कुष्टन सौल करने की स्तिति में पहुचना है तो आप लोग मैप्स वाली प्लेलिष्ट सूची को जरूर देख लें या ना देखें तो मैं कहता हूँ कहीं से आप लोग मैप्स को का साहरा लेकर सभी देशों को कबर जरूर कर लें स्री लंका की बात करें जैसे आपके पड़ोसी देशों की बात करें तो इसमें नैपाल हो गया चाइना पाकिस्तान अफगानिस्तान ए बंगला देश है आपका ए भूटान या है बर्मा नीचे स्री लंका इसकी बात कर रहा हूँ ठीक है भी तो यहां आप लोगों ने क्या सुना होगा कि स्री लंका में दोनों भाई एक पिधान मंत्री एक राष्टपती आप समझ सकते हैं कि एक पिधान मंत्री भाई है तो एक राष्टपती दोनों भाई मिला कर पूरे देश को चला रहे हैं तो ऐसी विवस्था आप तो राष्ट कहां देख सकते हैं स्री लंका या फ्रांस या रूस में ठीक है अब आप कहां से कहां पौँच चुके हैं नेहा यह तो बहुत सरल है कि जिस देश में राष्ट पती है वहाँ अध्याक चाह्ट का रिपालिका और जिस देश में पिदान मंत्री है वहाँ संसदी ये कारिपालिका है अपने हाँ को कैसे समझाएंगी कि एसा हमेसा सच नहीं होता है क्या नहीं होता है? सच नहीं होता है चलिए पहले हम लोग उपर बात कर लेते हैं क्या कर लेते हैं? उपर बात कर लेते हैं अगर भारत की बात करें तो भारत संसदी ये पेडाली का हिस्सा है जहां आपको देखने को मिलेगा एक तरह से राश्टपती डेली के काम-काम में देखते रहते हैं लेकिन नामत के राश्टपती सक्ति होती है राश्टपती साब के पास उफर आपके कुछ पॉइंट दिये गए हैं समझाने के लिए एक तरह से कारपलिका की पिकारों की बात करें तो इसमें आपको एक तरफ देखने को मिलेगा सामुएक नेतित्त की सिद्धान पर आधारी दूसरी तरफ आप देखेंगे एक व्यक्ति की नेतित्त की सिद्धान पर आधारी तो इसमें संसदिये देखिए आप लो सरकार के पिरमुक को आमतोर पर विधानमंतरी कहती है हमारे यहां यह विवस्ता देखने को मिलेगी राष्टपती देश का पिरमुक होता है राष्टपती देश का पिरमुक होता है और अध्याक्चात्मुक विवस्ता में देखें तो राष्टपती देश का पिरमुख होता है इन दोनों में वह संसरी विवस्था में देखें तो वह बिदायका में बहु मद बाले दल का नेता होता है और बिधान मंत्री सरकार का पिरमुख होता है वही सरकार का पिरमुख भी होता है वह विदायका के पिती जवाब दे होता है विदाहनमंति विदायका के पिती जवाब दे होता है अर्द अध्याक्चात्मक बेवस्ता की बात करा हूँ इसमें राश्टपती का चुना आमतोर पर पित्यक्च मद्दान से होता है देश का प्रमुक्रमे से कोई भी हो सकता है और यहां आप देखेंगे वह बिदायका के पिती जबाब दई नहीं होता है राजा और राश्टपती की समिधारिक राश्तन संसदिय गड़तन राश्टपती की अब चारिक सासन एक बात आप लोगोंने देखी होगी क्या देखा होगा? कि अमेरीकी राश्टपती की चुनाओ होए याबि आपने देखा होगा कि देमोक्रेटिव पाइटी से जौइ वाइटे ना चुनाओ लड़ रही थे और रिफब्लिकल पाइटी से डॉन्नल्ट टरॉम साहब चुनाओ लड़ रही थे हमारे यहां चुनाव होते हैं तो क्या कहते हैं कभी-कभी आपको यही मालू नहीं होता किस बैक्ति को आप चुनने के लिए प्यधान मंत्री चुनने के लिए जा रहे हैं आम तोर पर आप लोग एक पायटी को चुनाव जिताते हैं क्या करते हैं पाइटी को चुनाव जिताते हैं आप लोग वो कभी आप देखते हूं कि किसी ऐसे ब्यक्ति नए चेहरे को ला दिये प्यधान मंत्री बना दे दिये कि जिसे आप लोग ना जानते हूं आप लोग अपने राज्यों में भी इस तरह की ववस्ता देखते हूंगे कि जिस पर आप लोग पूरा भरुशा कर रहे थे कि एप मुखमंत्री बनेगा वो सकता है वो मुखमंत्री ना बने लेकिन अमेरिका में आपने देखा होगा कि साब साब तोर पर आप लोग एक तरह से यही सोच कर बोट डाल रहते हैं कि हम लोग डॉनाल्ड ट्रॉम्प को जिताएंगी या जोब आइडन को जिताएंगे तो आप कह सकते हैं कि यहां के ट्यक्ष चुना हो रहा है कि मतलब डारेक्ट आप उस चेहरे को देखकर बोट करने जा रहे हैं ठीक है वैसे हमारे य सदस नहीं है तब भी बन सकते हैं लेकिन 6 महीने के अंदर आपको सदस बनना अनिवार है तो आप भी कोशिस कर सकते हैं स्रीलंका की अर्द अध्याक्चात्मक कारिपालिका की बात करें तो 1978 में स्रीलंका के समिधान का संसुधन करके अध्याक्चात्मक कारिपालिका लागू की गए इस पेडाली में जंदा पितेक्च रूप से राष्टपती को चुनती है या संभाव कि राष्ट्पती और पिधानमंत्री एक ही दल या अलग अलग दलों की हो सकते हैं अब हमारे देश में आप लोग कहेंगी क्यों नहीं डारेक्ट राष्ट्पती साहब को चुन लिया जाता है आप समझें कि एक सकती का दो लोगों में बढ़ बारा हो जाएगा चलिए माल लेते हैं कि अभी बीजेपी का माल लेजे बीजेपी का राष्ट्पती हो पिधानमंत्री तब ठीक है लेकिन आप समझ सकते हैं कि Congress का माल लीजे पिधान मंत्री है और राष्टपती हो गया किसका? बीजेपी का तो फिर तो आप समझे कि सक्तियों में कितना इन दोनों में भेदभा होंगी कई जगे मत भेद देखने को मिलेंगे कई जगे इन दोनों के भी ताना तानी चल गई होगी तो इसलिए भी का जाता है कि भारत में अच्छी वेवस्ता है कि कम से कम पिधान मंत्री के पास सक्तिया है पिधान मंत्री ही नेड़ा ले सकते हैं एक तरह से राश्टपती के जड़ी एक तरह से आप समसकते हैं समिधार राश्टपती को ब्यापक सक्टियां देता है और राश्टपती संसत में बहूमत बाले डल की सदस्टों में से पिधानमंति चुनता है यह अग कि भी मंत्रियों के लिए संसत का सदस्टों आनिवार है लेकिन राश्टपती पिधान मंत्री और दूसरे मंदिरियों को हटा सकता है राजी का निर्वाचित पिधान और ससक्त सेनाओं का पिधान सेनापती होने के अतरिक्त राश्टपती सरकार का भी पिधान होता है राश्टपती छे वर्ज के लिए चुना जाता है उसे संसत की कुल सदसंख्या के दो तेहाई वहमश्य पारित पिस्ताओं के बाद द्वारा ही हटाया जा सकता है यदि वह पिस्ताओं संसत के कम से कम आदे सदसंदवारा पास किया जाए और संसत का अध्यक्ष भी संतुष्ठ हो कि आरोपों में दम है तो संसत का अध्याक चोंसे सरवोच नियालाय को भेश सकता है स्रीलंका के राश्पती और पिधान मंत्री किस्तिती भारस से कैसे भिन है और भारस स्रीलंका के राश्पती के महावेव में सरवोच नियालाय की क्या भूमिका की तुल्ला करें एक बात और आपको बताओं, देखिए आप लोग तीनों विवस्थाओं को आप लोग याद रखिए, क्यों बोलाओं में, संसदिये, अरद अध्याक्चात्मक और अध्याक्चात्मक विवस्था, इनके उधारन भी रखिए, आप लोग संसदिये विवस्था में आप लोग प्रांस को भी दे सकते हैं, भारत को भी दे सकते हैं, अर्द अध्याक चात्मक विवस्ता में आप लोग स्री लंका को भी ढाल सकते हैं, और अध्याक चात्मक विवस्ता की बात करें, तो उसमें अमेरिका को भी ढाल सकते हैं, इस तरह से इन तीनों उधारणों को याद रख सबसे जरूरी है या नहीं है लिके हमें सबसे जानद अच्छा अच्छी तरीके से पढ़ना है भारत की संसतिये कालपालिका के बारे में जब भारत का समय लिखा जा रहा था तब भारत को 1919-1935 की अधिनेंहों के इंतरगत संसधिय व्यवस्था के संचालन का कुछ अनवभव हो चुका था और इस अनवभव में दिखाया कि संसधिय व्यवस्था के इंतरगत कारपालिका को जन पेते निधियों के द्वारा प्रभाव पूर तरीके से नियंतित किया जा सकता है भारती समिधान के निर्माता एक ऐसी सरकास सुनिश्चित करना चाहते थे जो जनता कि अपेक्छाओं के प्रते संबेदंसील और उस्तरदाई हो संसदिये कारपालिका की जगें दूसरा विकल्प अध्याक्चात्मक सरकार का था लेकिन अध्याक्चात्मक कारपालिका मुख कारी के रूम में राश्पती पर बहुत बल देती है और उससे सभी सकतियों का स्रोध भी मानती है अध्याक्चात्मक कारपालिका में ब्यक्ति पूजा का खत्रा बना रहता है समिधान निर्माता एक ऐसी सरकार चाहते थी जिसमें एक सक्ति साली कारपालिका हो लेकिन साथ-साथ उसमें ब्यक्ति पूजा पर परयाप्त अंखुस लगे संसद्य व्यवस्था में इसी अनेक पिक्रिया है जो है सनचित करते हैं की कारपालिका विधायकाया जंता के पिति निद्यों के पिति उत्तरदाई होगी उन में उनसे नियनतित भी होगी इसलिए Σंब्मिदान में राख्तिय और प्राम्तिय दोनों ही इस इस तरों पर संसदिये कारपालिका की विस्ता को स्विकार किया गया है। एक तरह से आप लोग समझीए। अगर आप ही आपके पिदानमंत्री साहब काम नहीं करते हैं। तो अंगली 5 साल बाद आप क्या करेंगे। उन्हें कुर्सी से अठा देंगे। लेकिन राष्टपती आपके जन्ता की तिती उत्तरदाई एक तरह से नहीं है आपको डारेक्ट है। अगर राष्टपती एक तरह से काम नहीं करते हैं। तो उसमें आप लोग ऐसा नहीं कि राष्टपती को हटा सकते हैं। डारेक्ट ऐसा तो नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आप देखते हूंगे बिधायक साब आपकी पिती जिम्मिदार होते हैं, जबाब दे भी होते हैं, इसलिए हमारे जो भी समिधार निर्माता रहे हैं, उन्होंने इस तरह की विवस्ता को चुना हुआ था, और आप सोची कि हमारे यह बहुत भेदभा हो रहा है, अगर इस तरह की विवस्ता को हम लोग ना चुनते, तो अभी तक हम लोग उन्ही आप समझेए कि उसी परिस्तेदी में डले होते हैं, कहने के लिए 1947 में में आजादी मिल चुकी थी, लेकिन असली आजादी तो 1947 के बाद से मिलनी सुरूए होनी चाहिए थी, एक खास के पास आजादी आ चुकी थी, अब उसका बटवारा करना था समय, आपने लेखा है महलाओं के साथ किस तरह से विदभाव किया जाता था, SKC के साथ किस तरह से विदभाव किया जाता था, आप समझ सकते हैं कि क्या इस्तिती थी, काफी आजादी इसमें मिली ही हुई है, लेकिन अभी भी आप लोग सब्रीमाला मंदिर का विवार सुनते रहते हैं। अभी भी कई जगे आप FTSC के साथ दुर्विवार की बास सुनते रहते हैं। तो एक तो क्या है कि प्रोसेस में कही न कहीं गड़ बड़ी हो चुकी है। आप समझ सकते हैं कि जब नेहरू की मंतरी मंदल बढ़ाई गई है तो उसमें सरदार बला बहाई पटल को लिए गया। उसमें उसमें भीमरा उंबेड कर सहब को लिए आप समझ सकते हैं कि विचार भारत कई जगे पर नहीं मिलती थी। फिर भी इन्हें समलित किया गया, क्योंकि आप नहरूजी समझते थे कि कानून में मतलब कानून के बारे में अगर कुछ जानना है तो भीमराम बेटकर से अच्छा कोई व्यक्ति नहीं हो सकता है, अगर देश को एक करना है तो सदार बल्लब भाई पटेल से अच्छा कोई व विवस्ति तरीके से नहीं कर सकता है, आपने सुना भी होगा, आप लोग ने अगर सदार बल्लब भाई पटेल के बारे में विस्तार से पढ़ा है, तो आपको पता हुगा, कि हमारे याँ चार्सो पांसो पैसाट चोंसट रियासते हुआ करती थी, और सभी में एक तरह से अलग होने की चाय थी, कि हम अलग देश बनेगे, और लाख तक आप देखते रहे थे हैं हैधराबाद, जुनागर और जमू कस्मी को, वो बाल को भी आप लोग काफी समय तक देखते रहे थे, लेकिन कहा जाता है कि सरदार बल्लब भाई पटेल जाते थे, एक हाथ में गा आप समझ सकते हैं, और आप समझें कि उस समय अगर जमू कस्मीर पर भी छूट मिल जाती, और नेहरू की छोटी सी गलती अगर सुधर जाती, तो जमू कस्मीर हमारा पूरा हिस्सा होता, आज जो हमारे देश के जो सैनिक सहीद होते हैं, ए नौवत ही नाती, पाकिस्तान का कबजा ही ना होता, समय रहे हैं, छोटी सी गलती, कि मतलब उनोंने अंतराष्टी एक तरह से मंचों पर नहीं हुआना चाहिए था, उस मुद्दे को, क्योंकि आप समझ तकते हैं, कि उस समय के जो भी अंतराष्टी मंच थे, वो हमारे बहुनकुल खिलाते, आप जानते ही कि अमेरिका के साथ देने के लिए एक तरह से आपका अमेरिका, रूस और चाहिना और पाकिस्तान की तरफ जुखा होता, इसलिए हमें वहां से कोई उम्मीद ही नहीं रखनी चाहिए थी, क्या हमारे देश में बहुत मजूद पिदाहन मंत्री नहीं हुए, क्या इसका लिए, हो सकता है कि आपका मानना हूँ आपका, देखि लेकिन मैं यह नहीं कहूंगा, क्योंकि मैंने तो सर्दार बललबाग पटेल को भी देखा है, उसके बाद आप मिनिष्टर थे ना वो, उसके बाद नेताओं की बात करा हुए, उपधान मंत्रियों की बात करें, तो सास्तरी को आप देखिए, उनकी कद छोटी थी, लोग कहते थी कि वो तुमारी कद छोटी है, ऐसा है, वैसा है, लेकिन उनने बड़े-बड़े काम करेके दिखा है, इसी तरह आप लोग इंद्रा गांदी को देखिए, राष्टी आबाद काल को छोड़ दीजे, बाकी समय है, उनके बाकी समय को तो देखिए आप लोग, पाकिस्तान ने टक कर लिए उनसे, पाकिस्तान के दो हिस्ते कर दीए, आज आप लोग जो बंगलादेश देखते हैं, 1971 की लड़ाई के बाद ही तो ओबर के आया, इंद्रा गांदी की समय, इसकी बात कर रहा हूँ मैं, पाक प्रत्माता की स्कोक में ऐसा तो कुछ है, कि हमेशा 37 साली लोगों को पैदा किया हुए, पर चाहे आप सुभाष्चन द्वास, पिवेक अनन्द, सुखदेव, राजगुरू, भगस्तिं, या पर नहरूभ को देख लीजे आप लोग, या पर आप लोग किसी को भी देख ये महत्मा गांदी, सरदाल, बल्लब, भाई, पटेल, किन लोगों ने देश के लिए बहुत कुछ किया है, आज जो आप लोग खुली हवा में सांस ले रहे हैं, एक तरह से आजादी की बात करते हैं, या पर अधिकारों की बात करते हैं, ये उनी की सब की देन हैं, ठीक है इसका उभियो किया करेगे अच्छे से, इस बिवस्था के अंतर कर राष्टपती भारत में राज्य का उपचारिक पिधान होते हैं, और पिधान मंत्री को मंती परसंद राष्टी इस तरपर सरकार चलाते हैं, राज्यों की इस तरपर राजपाल मंत्री इसंस तरह परवास्तों में पिधानमंती की नेतत्य में बनी मंत्री परज़त की माध्यम से राष्टपती इन सक्तियों का प्रेयुक करता है। यहां आप लोगों को यह बात और बता हूँगा आप लोगों को देखिए आप लोग देखते हूँ कि पिधानमंती का चुनाओ तो डारेक्ट हो गया एक तरह से आप कह सकते हैं। कि जनता किने चुनती है विधाय को इम आप करिएगा लोगसवा सदसों को। लोगसवा सदसों में से या राजसवा सदसों में से एक पिधानमंत्री बन जाता है। लेकिन आपने देखा होगा कि क्या है राष्टपती इंडारेक्ट तरीके से चुना जाता है। कैसे इसमें आप देखते हूँ कि लोगसवा सदस बिधान सबस और राजसवा सदस भाग लेते हैं। किसके राष्टपती के चुनाव में। एक बात और आपको बता देए। यहां एक सब्द आपको हमेशा याद रखना है। निर्वाचिस सदस्थ, ना कि मनुनि सदस्थ, निर्वाचिस सदस भाग लेते हैं, मनुनि सदस्थ इसमें चुनाव राश्टमदी के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं। ठीक है? frenya यहां एक बात ओर कहीं जा रही है, कि राश्ट पत्ती एक तरह से मंद्री परशाद या पिधान मंद्री के सलाय पर काम करते हैं माल लीजे आपने देखा होगा कि एक तरह से अध्यादेस लाने की सकती राश्ट पत्ती को आर्टीकल एक सो तेज के तहित मिली हुई है लेकिन आप हमेसा देखते हूं कि अध्यादेस बोलातें, और किसकी सलाएबर ? प्यठान-मंत्री या प्यदान-मंत्री की नेतत्रम्यदीम्य उसी के विचार पर आप कह सकते हैं उसे ही की सलाय पर ऐसा नहीं कि राश्ट्पती साहब रात में उठे 12 वजे उन्होंने का कि वो हम ऐसा करते हैं ऐसा तो आप नहीं देखा हुआ लेकिन अमेरिका में आप लोगोंने देखा हुआ कभी कभी डॉनल्ड ट्रॉम्प चाचा यसा करते थे कि सुभय वो उठे उन्होंने मन्यन किया हुगा और उन्होंने ट्वीट कर दिया कि आज मैं एक एक करने वाला हूं तो आप समझी इतने सकती साली हुआ करते हैं और हमारे या के राष्टपती अगर जिस पाइटी ने राष्टपती बनाया उसकी एक बात नहीं मानेगे तुरंद वो महावियोग के प्रियोकर के हटा देगे समझ रहे हैं आपको केवल संसद ही राष्टपती को महावियोग की प्रिया के द्वार उसके पत्स्ति आटा सकती है और पिछली अद्या में आमने पढ़ा है कि इस प्रियोकर के लिए संसद हमें विसीस बहवत की जरूरत भरती है महावियोग केवल समिधान के उलगन के आधार पर लगाया जा सकता है और आप देखते हैं आर्टिकल 61 के तहर इस प्रिया चलती है अनुछे 74 एक क्या कहता है राष्टपती को साहता और सलाय देने के लिए एक मंत्री परसद होगी जिसका प्रिधान प्रिधान मंत्री होग और राष्टपती अपने केड्तों का प्रियोग करने में ऐसी सलाय क्या टार करेगा यानि कि कहने का मतलब है कि प्रिधान मंत्री मंत्री की नियुकति कुछ वा राश्टपति करता है। पडम पर लगी पार मिलता है उसी को पडान मंत्री बना जाता है। ऐसा नहीं कि राजपती किसी को भी उठा कर पिधान मंत्री बनाते हैं। लेकिन जब बहुमत नहीं होता है तो पिधान मंत्री क्या राजपती साब क्या करते हैं। सबसे बड़ी पार्टी को गोज एक तरह से अपना पिधान मंत्री सरकार बनाने के लिए निवता देती हैं, उसके बाद दूसरे दीसरे इस तरह की फिक्रिया चलती रहती हैं, एक बात और याद रखे, राष्पति यसे व्यक्ति को भी मतलब सरकार बनाने के लिए निवता दे सकते हैं, जो लोकसभा या राष्भा का नेता ना हो, लेकिन इतनी आसा हो कि वो बहुमत जुटा सकता है, छे महीने के लिए और वो अपनी सरकार बनाने में, बहुमत सावित करने में एक तरह से सच्छम हो सकता है, तो ऐसी भी विवस्ता देखी जा सकती है, ठीक है, प इसे एक तरह से आप कहिए, मंत्री परश्द में कोई सलाय दी, ठीक है, कि ऐसा काम करना है राष्पती को, और राष्पती एक बार इतना कह सकता है, कि आप लोग इस पर विचार कर लीजिए, और सुधार कर लीजिए, इसमें जो भी खामिया हो, लेकिन मंत्री परश्द अ इस सब्धिक का सब्ध ही का परयोग किया गया है, क्या आप उसका अर्थ जानते हैं, उसका अर्थ है कि राष्पती मंत्री परश्द की सलाय मानने को बात दे, राष्पती की सकती पर उठे बिवाद के कारण समिनार का संसोधन करकी, या इसपर्ष्ट कर दिया गया, कि रा सलाय को मानना ही पड़ेगा यानि कि दुबार अगर उसी तरह की सलाय दी जा दिये तो उसे मानने के लिए बात होगा कौन राश्पती एक और सवाल आ रहा होगा आप लोगों के दिमाग में कि आर्टी कल यह अनुछिद कैसे याद करूं मैं मुझे लगता है अगर आर्टी क इसने अिट परदिव के रहेंगें तो अपने आप सभी आईटीकल याद हो जाएंगे किस आईटीकल में क्या क्या में क्या है आपको रतने की कोई जरूरत नहीं रहेगी और जब आप लोग इनलक्षमी का इस पर साझाल उपने प्रेस के बारे में आप बड़े विस्थार से बात करनेंगे, ठीक है, इसलिए परेशान नहीं होना है, NCEIT आप लोगों को बड़े ध्यान से सुनना है, ध्यान से पढ़ना है, एक आपका बेस मजबूत होगा, समझ रहे हैं आप लोग, वही है कि नीव मकान खड़ा करना है आपको, तो सबसे पहले नी भर लीजे ना कमरे बनाते रहे हैं, कौन-कौन से कमरे बनाना है आपको, किस तरह कहां रखना है, किस तरह और करना है, क्या करना है, आपको कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए जालना परेशान मत हुई है, अब बात करते हैं, राश्टपती की सक्ति और इस्तिति के बारे में, आप पहले ही पर कि राश्वपती सरकार का उपचारिक पिधान होता है, और उसे उपचारिक रूप से बहुत सी कारकारी बिधाई कानूनी और आपाफ सक्तियां परापत होती है. संसदी विवस्था में राश्पती बास्तों में इन सक्तियों का प्रेव मंतिर परस्थ की सलाय पर ही करता है प्यधान मंतिर परस्थ को लोगसवा में बहुमत प्राप्त होता है बेही बास्तविक कारकारी हैं अदिकतर मामलों में राओंपति को मंत्रीबरस्द की सलाय माननी पड़ती है, क्योंकि आप समझें कि एक तरह से आप किसी को चुन रहें, मान लेजे आप अगर किसी को सहीता कर रहे हैं, कोई काम कर्वा रहे हैं, आप लोग तो उसको सामने वाले व्यक्ति को मानना पड़ेगी आपकी सकते बात को अगर नहीं मानेगा तो आप लोग उसे अठा के दूसरे को रख लेंगी जगे को समझ रहे हैं हमने राष्ट पती को कोई बास्तविक सकती नहीं दी लेकिन उसके पत को प्रभूता बनाना चाहता है और ना ही एकदम ना मत का पिधान समीधान उसे एक ऐसा पिधान बनाना चाहता है जो की सासक होता है ना की सासन करता है या उसे एक महान समीधान प्रावधान पिधान बनाना चाहता है एक बात और आपको बता हूँ मानने इस तरह की विवस्ता होती कि सभ अप्षिनाल लेते हुए, नेड़े ले सकता था, लेकिन हमारे देश में आप देखते हैं कि अभी आपने देखा होगा, एक तरफ आपके कोविंद साब थे, दूसरी तरफ आपने देखा था मीरा थी, तो आप लोगोंने देखा होगा Congress की तरफ जो UPA है, उसने मीरा कुमार म जो भी है, उन्हें मदद की थी, उन्हें एक तरह से खड़ा किया होगा था, और राष्टपती रामनाद कोविंद को अभी जो बर्दमान में है, उन्हें BJP यानि की NDA के तरफ से बनाया गया था, एक और बात बताऊ आपको, जब UPA में कहता हूँ, तो उसमें क्या होता है कॉंग्रिस मुख पाइटी है, बाकी इसके जो भी घटक दल हैं, उन्हें आप लोग UPA कह देते हैं, NDA का सीधासा मतलब है कि BJP मुख पाइटी होगे, इसके जो मदद करने बाले अन घटक हैं, अन दल हैं, उन्हें आप लोग पूरा NDA कह देते हैं, अब बात करते हैं हम राष्ट पती के विशेश अधिकार की, क्या है आखर विशेश सद्धिरिगार, तो इन बातों की चर्चा के बात क्या हम यह निसकर्स निकाल सकते हैं, कि किसी भी परिस्तिती में राष्ट पती को कोई विशेश अधिकार पर आप नहीं है, यह एक गलत मूह लैंकन होगा, संम्हिधारिक रोप से 잘ब 1915 के बारी में सुचना पराप्त करने के लिगारे में पिधानमेंद्टी के रहाए कि हुआ राश्टपती दुवारा मांगी की सभी सूचना है उसे ले वो राष्टपती पर आप पिधान बंदिरी को पत लेखता है और देश की समस्याओं पर अपने विचार बैक्त भी करता है इसलिए आप लोग देखते हूंगे कही बार क्या होता है कि जब सरकार से विवक्ष खुसना हो सद्धा पक्ष से तो वो राष्टपती से मिलता है और राष्टपती से कहता है कि ऐसा करिए ऐसा करिए ऐसा करिए ऐसा करने दीजे ठीक है मैं यहां कहने बर को वैठा हूँ, दिया गाया हूँ, कि मैं सचवोज के सवाल भी पूछ रहा हूँ, क्या इसपुस्तक के लेख़क ने मुझे अपने मन चाहिए सवाल पूछने की सकती दिये, और यहां मैं वही सवाल पूछ रहा हूँ, जो उनके मन में उठ रहे हैं, यह क्या मानना इसमें अलग है, देखी कम से कम कोई भी बुक्स है, तो उसे कम से कम आप लोगों को एक बार उसकी सकल तो देख लेना चाहिए, मैं इसले बोलाओं कि इस तरह की चित्ता आपको क्या सौट नोर्स में दिखाई दींगे, और जब आप लोग N.C.E.IT को एक से दो और दूसरे की नोर्स पर आप लोग निरोहर मत रहा करिएगा, क्योंकि माल लेजे कि मुझे गांदी जी के बारे में एक तरह से नोर्स बनाना है कोई सौट नोर्स, तो मैं क्या लिखूंगा उस सौट नोर्स में, मैं वह वह बहुत चीजे लिखेंगे, वह पॉइंट लि पढ़ा करिएगा, इसके अतरिक थम कम से कम तीन अवसरों पर राष्ट पती अपने विश्य साधिकार का प्रेयोग करता है, कौन सा है, पिथम जैसा कि आप पहली देख चुके हैं कि राष्ट पती मंत्री परसद की सलाय को लोटा सकता है, उसे अपने इनाड़े पर पुन पर बुण होगा, इसके पुछ कमिया है या फैसला देश के हित में नहीं है, तो वहाई मंत्री परसद से अपने नेड़े पर पुनरविचार करने के लिए कह सकता है, यह पी मंत्री परसद पुनरविचार के बाद उसे वहीं सलाय दोबारा दे सकति है, तब राष्पति उ आप लोग समझें, एक दिन किसी ने कूड़ा भीका, मैं आपकरिये उधारन में इसलिए दे रहा हूं कि आप लोगों को समझ में आ सके, एक दिन कोई आप उसे मना करते हैं, दो दिन मना करते हैं, तो कम से कम सामने वाले में सरम तो होगी, अब आप समझें बे सरम होगा तो नहीं मानेगा आपकी सलाय को, तो एक तरह से आप कह सकते हैं, या फिर कोई टोकने वाला ना हो, सामने वाला कूड़ा फिक रहा है, किसी रास्ते पे, साप रास्ते पे, कोई ना रुके, तब वो हमेशा इस तरह की गल्तियां करता रहेगा, फिर चाहे वो किसी भी तरह से गल्ती हो उसकी, या फिर किसी को नुक्सान पहुंचा रहा हो, लेकिन एक दो बार अगर आप उसे टोक देते हैं, तो सामने वाला एक तरह से स्थरम से रुक जाता है, समझे आप, तो इसी तरह से आप कह सकते हैं, कि मंत्री परस्त कोई सलाय देता है, और राश्पती किस के पती जबाब देगे? जंता के पती एक तरह से आप डारस्त कही सकते हैं, क्योंकि अगर प्यधान-मंत्री सहाभ ने जंता के हीत में, या उनकी मंत्री मंदल ने जंता के हीत में काम नहीं किया, तो अंग्ली बार जंता उन्म वहां से आटा देगी, तो कापी मायनेय यह राश्ट्पती साथ के पार जोग पुनर्वचार की सत्ती है या जिसे आपों विसे सदिकार कह सकते हैं राश्ट्पती के लिए पिताबों में इस्त्रीलेंग और पुलेंग दोनों का प्रियुक्त किया जाता है किया कभी कोई महला भी राश्ट्पती हुई है आप लोग जानते हैं न पीतिवा पाटल साथ को एक बात और आपको बताँ हम लोगोंने बायोगराफी कवर की हुई सभी लोगों की पर चाहे आपके राश्ट्पती हुँ पिधानमंत्री हुँ या फिर कोई और चर्चित ब्यक्ति हुँ किसी राज्य के मुखमंत्री हुई हो सकते हैं या उससे पहले आप लोग चले जाए प्राचीन भालत में प्राचीन भारत में आप लोगों ने देखा होगा चाड़क चाहे आप लोग देखते हैं कि गौतम बुद्ध या फिर महावी स्वामी इन सभी लोगों प्यम लोगों ने भायोगरापी कवर की हुए तो आप जाए अगर आपका मन है किसी व्यक्ति के बारे में विस्तार से आप लोगों को जानना चाहिए तो आप वहां देख सकते है दूसरे आप देखेंगे राश्पती के पास वीटो की सकती निसिज अधिकार होता है जिसमें वह संसर द्वारा पारित विधियकों धन विधियकों को छोड़कर सुईकिती देने में बेलम कर सकता है या सुईकिती देने से मना भी कर सकता है और संसर द्वारा पारित विध कहलाता है क्या कहलाता है विधियक और जैसे आप देखें कि राष्टपती की सहमती मिलती है वो कानून या आदिनियम बन जाता है तो इसमें राष्टपती साहब के पास क्या कह सकती है धन विधियक को छोड़कर धन विधियक में राष्टपती के साहब के पास यही सकती है कि उसे एक तरह से सुईकिती दी जाए लेकिन अन्र विदियक को मैं बात की जाए तो उसमें या तो राश्ट्पती साहब उसे सुईकिती देने से मना भी कर सकते हैं या बीटो कह सकते हैं यानि कि कुछ समय के लिए बिलम भी कर सकते हैं राश्ठपती उसे संसद को लौटा भी सकता है, और उसे उस पर पुनरविचार के लिए कह सकता है, और बीटों की ऐसकती स्निमत है, क्योंकि संसद उसी विध्यक को दुबारा पारिट करदे, और राश्पती के पास बेजे तो राश्पती को उस पर अपनी सुख्ती देनी पढ़ेगी एक तरह से कहने का मतलब यह ही है कि जिस तरह से आपने देखा है कि मंत्री परिशत कोई विचार देती है या कोई पिस्ताओ देती है तो उसक्त पुर्णर विचार के लिए एक तरह से कह सकता है राश्पती लेकिन पुर्णर विचार के बाद उसी पिस्ताओ को तो दुबारा राश्पती के पास मंत्री पर सत्व बेदती है, तो राश्पती को उस विचार पर सहमती देनी होगी. लेकिन समिधार में राश्पती के लिए ऐसी कोई समय सीमा नहीं की गए, जिसके अंदर ही उस विध्यक को पुनरवचार के लिए लोटाना पड़े. इसका राश्पती किसी भी विध्यक को बिना किसी समय सीमा के अपने पास लंबित रख सकता है, और इसे राश्पती को अनुपचारिक रूप से अपने वीटों को प्रभावी दंग से प्रयोग करने का उसर मिल जाता है. और इसे कई बार पॉकेट वीटों भी आप लोग कह देते हैं. अगर आप लोगों को विष्य सद्कार लिखना है राश्पती की, तो इन तीनों पॉइंटों को आप लोग डाल सकते हैं आराम से. क्या कर सकते हैं? आप लोग आराम से डाल सकते हैं. भारत की परिपेक्ष की बात कर रहा हूँ मैं. ठीक है? अगर कोई कहें कि राश्पती एक तड़े से बिल्कूल खतम है. राश्पती के बारे में कोई सकती नहीं तो आप लोग Palestine क्र सकते हैं. फिर आप लोग इन पॉइंटों को भी डाल देजें, और कह दीजें कि नहीं ऐसा नहीं है, महारत की राजपती की पास कुछ से विश्य सदिकार हैं, और उनमें आप इन पॉइंटों को सामिल कर सकते हैं, ठीक है, अगर बात करें तीसरे पेकार का विश्य सदिकार, तो राज राजपती की विश्य सदिकार को कोई पिसन ही नहीं है, लेकिन उस पर इस पर इस पर इस पर करें कि उन्हें लोगसभा में बहुमत पराप्त होता है, तो क्या होगा? अब राजपती को एंडाडली करना है, कि वो एक किसे पिधानमंत्री निवत करें, इस पर इस्तिती में राजपती को अपने बेवे बिशे साधिकार का प्रेयोकल एंडाडली लेना होता है, कि किसे भहुमत का समर्दन प्रापते, या फिर कौन सरकार बना सकता है, और सरका हुआ है वह तो अच्छा है कि आप समझे 16 भी वो सत्रवी लोकसभा में एक तरह से पूर्ड महुमत मिला हुआ है बढ़ना उससे पहले जितनी भी आपकी सरकारे वनी 1909 के बाद की तो उन्हें नहने गटवंधन किया आप लोग सुनते हैं कि अतल वियारी वाजपही ने 13 पार्टियों की गटवंधन की सरका चलाई उनकी गटवंधन में तेरे पार्टियासा मिलती है समय रहे आप लोग तो उस समय राश्कती का मत बढ़ जाता है एक तरह से उ होता दिया जाएगा इक तरह से 1989 से 1998 तक हुए चार संस्दी चुनाओं में किसी भी एक दल या दलिये गठमंदन को लोकसावा में इस्पर्ष्ट बहुमन नहीं मिल सका और इन परिस्तितियों की मांग थी कि राजपती हस्षेप करके या तो का गठन कराई या परिदान मंतिरी द्वारा लोकसावा में बहमत सिद्ध ना करवाने के बाद उसकी सलाय पर लोकसावा भंग करने को इसके लिए आप लोगोंने देखा होगा अटल विहारे वाचपई कि तेरे दिन के लिए मात पिदान मंतिरी रहे थे समझ रहे आप लोग आता है कहा जा सकता है कि राश्पती का विससर्कार राजनितिक परिस्तितियों पर आधरीत होता है जब सरकार इस्थाई ना हो और गटवंदल सरकार सत्ता में हो तब राश्पती के संभाव ने बढ़ सकती है और एक परिस्तिति ऐसे भी बन सकती है वैसे यह बंदी नहीं है लेकिन फिर भी माल लिए आप लोग कि बीजेपी के पास पूर बहुमत है लेकिन बीजेपी में कि यहां भी कुछ पॉइंट है नहीं भी देख लिए पिधानमंत्री ने उत्ती में राश्पती की भूम क्या उनने सो सटत्तर के बाद भारत की दलिये राजनीती में पितियस परदा काफी बढ़ गई है ऐसा इसलिए कहा जा रहा है कि उनने सो सटत्तर तक एक तरह से आप ना में किसी भी दल या दलिये गट बंदन को भाजाबा उसकी सहयोगी दलों को कुल दो सो इंक्यावन सीटे मिली जो भाभूमत से 21 कम थी इसलिए बोला हूं कि आप समझे कि आधे से अधिक होना चालिए आप समझे कि 100 सीटे हैं तो इंक्यावन सीटों पर एक तरह से आप को माना जाता है राश्टपती नारायन ने एक लंबी पिक्रिया अपना ही उन्होंने गटबंदर की नेता अटल विहारी वाजपेई से अपने दावी के समलतिन से संबंदी राजनेतिक दलों के दस्ताविश विस्तूत करने को का इससे भी आंगे जाकर राश्टपती कि मुकता एक उपचारिक सक्ती वालपद है वह राश्ट का अलंकारिक विधाने ऐसे में आप हूँ सकते हैं कि तब हमें राश्पती की क्या वस्तिता है संसदी विवस्ता में मंत्री परसत विधायायाइक का में बहुमत की समय थर निर्भर होती है इसका आर्थ है कि मंत्र मंत्री को निवत करने की सकती हो और जो सांकेतिक रूप से पूरे देश का पिदिनिदित करो सकी है सामानता परस्तितियों में राश्पती की एभून क्या है और लेकिन जब किसी दल को इस पश्ट बहुमत नहीं मिलता है तब राश्पती पर नेड़र लेने और देश की सर दरूरत क्या है इसे दो हटा देना चाहिए इस पत को खतम कर देना चाहिए तो आप उस जगह ये क्या कहेंगे कि माल लिजे कि 5 साल बार क्या होगा बीजे पी तो या कोई भी कॉंगरेस हार जाएगी चुना हार जाएगी तो मंत्री फर्चत भंग हो जाए एक तरह से हट तो उस समय देश की एक तरह से सुरक्षा या पर कह सकते हैं आप लोग की कोई नेड़ा लेना है या फिर नई मंतरी मंदल या पिधन मंतरी को निफ्ट करना है तो उस समय कोई तो होना चाहिए कि जो इस तरह का काम करे तो उस परिस्थिती के लिए राष्ट्पती भी जरूर दिख्केवल अंतर इतना है कि उसके निर्वाचक मंदल में राजविधान सभा की सदस नहीं होते हैं इसमें आप देखेंगे राष्ट्पती सभा और लोगसभा की सदस भाग लेते हैं किसमें राष्ट्पती के चुनाव में ओपर राष्ट्पती को अटानी के लिए लोग राष्ट्पती का काम करता है इसमें आप लोग एक बात और याद रख सकते हैं कि माल लेए कहमारे कोई राष्ट्पती सभा की डेक्ष हो जाती है या पस्मझे की किसी कारण से हट जाते है तो उस समय आप औह राष्ट्पती साहब उस पाध को समालेगे शहमाईने के जब तक चुनाव नहीं होता है लेकिन एक परिस्थेती ऐसी भी हो सकती है कि ना तो राष्पती है ना ही उपराष्ट्पती है तब इस राष्ट्पती के पत्कू कौन समालेगा तो याद रखिए हमारे जो भी सर्वों चिनाले की मुखनेया दीस होते हैं उनी की बात करते हैं ठीक है उपर राश्टपती तभी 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 तक कारवाक राश्टपती की रूम में काम करता है जब तक की कोई नया राश्टपती नहीं चुन लिया जाता है फकरोषदीन अली एहमत की मित्यू के बाद बीडित जत्ती तभी तक कारवाक राश्टपती की रूम में काम करते रहे जब तक की नए राश्टपती का चुनाओ नहीं हो गया एक बात और याद रखने चाहिए आपको राज्यसवा का उपसभापती या पर राज्यसवा का पदयन अध्यक्ष एक तरह से आप कहिए कि उपराश्टपती होता है यानि कि जिस तरह से लोगसवा में आप देखते हैं लोगसवा का अध्यक्ष कौन होता है लोग सभा में जो भी सदस होता है उन्हीं में से एक अध्यक्च बन जाता है लेकिन राजिसभा में अलग पिक्रिया है तो राजिसभा का अध्यक्च को होता है उपराश्टपती लेकिन ओप राश्कपती राजसभा का सदस्त नहीं होता है ये भी आप लोग याद रखे लेकिन ओप सभापती होता है वो लोग राजसभा का एक तरह से अध्यत मतलब सदस्त भी होता है तो इन पॉइंटों को आप लोग याद रखे और देखिए कि आप कहां से कहां पहुंच चुके हैं कलपना कीजिए कि पिधान मंत्री जिसरा राज्य में इस साधर पर राष्टपदी साहसन लगाना चाहता है क्यों है कि वहां की सरकार देलितों पर अत्याजार रोखने में विफल रही है राष्टपदी की सोच कुछ अलग है और उसका कहना है कि राष्टपदी साहसन का अब्बास और हेत्रेयों करना चाहिए इस तिदिए में राष्टपदी के पास नेमलिकेत में से कौन विखल्प हो सकते हैं वह पिदान मंत्री को बताए कि राष्टपदी साहसन की खुष्णा करने वाले आदिस पहों सटाक्षण नहीं करेगए पिदान मंत्री को वर्कास्ट कर दें वह पिदान मंत्री से वाँके अध्री जर पूल भीजने को कहे एक पुरेश बक्तब दें कि क्या आप पिधानमंतरी कि लाते हैं इस सम्माद में पिधानमंतरी से बातकीच करें वह उसे ऐसा करने से रोकें परन्तु यादी पिधानमंतरी देड रहें तब उस पर हस्ताफ्चल करते हैं एक बात याद रखिए अब लोग किसी राज्य में मैं बारबार बोला हूँ, इंडारेक्ट जुकाओ रहता है किसकी पाद, सत्पक्च की तरभ, आपने देखा हुए कई एजन्सीय राजपाल, राष्ठपती, ये सत्पक्च का साथ देते हैं इंडारेक्ट, लेकिन इंडारेक्ट नहीं देते हैं, आप लोगों ने सुना होग लेकिन आप कह सकते हैं कि पिधानमंत्री ही तो एक तरह से सद्धा पक्षी निव्ट करता है राजपालों को, तो ऐसा हो सकता है, लेकिन सामानता जब आप लोग आंसर लिख रहे हों, तब आप लोग इसको लिखा करें, कि राजपाल की सलाय पर ही कौन? राश्टपती साहब वहां राश्टपती साशन, लगाते हैं, और किसी राज्च में अगर पिधानमंत्री इस तरह की सलाय दे रहे हैं, तो पिधानमंती को वरक खास्त नहीं करते हैं, बढकी उन्हें इस तरह की अस्ताक्षर करने से मना भी करते, या फिर आप समझिे कि, वह पिधानमंत्री स इस तरह की बात चीज से कोई बीच का रास्ता निकाल सकते हैं या कोई अच्छा राष्ट पती है, इमानदा राष्ट पती है और उसे अपने पदल की लालच नहीं है तो वो प्रेस यानिक मीडिया में आकर कह सकता है कि पिधान मंत्री साहब गलत हैं पिधान मंत्री साहब इसका दूर्पयो कर रहा है समझ रहे हैं तो, इसी की बात कर रहा है इस कार्टून बुजो क्या है? पिधान मंत्री की बारा कोई मंत्री फरस्ट नहीं होती है या कार्टून बता था है किस तरह पिधान मंत्री सरकार की अवाई करती है एक तरह से आप कहिए कि मैं तो पिधान मंत्री ही होता है ना लेजे इंद्रा गांदी साथ कड़ी हुई है यह बागी कि उनके मंत्री मंदल के जो भी सदसे मंत्री परशाद के हो है अब बात करते हैं हम लोग पिधान मंत्री और मंत्री परशाद के बारे में राष्टपती क या नेताओं को मिलती है उतनी किसी अल आईये सदिगारी को भी नहीं मिलती है किसी देश में किसी भी बैक्ती को इतनी सुविथा नहीं मिलती है खाना आप समझ सकते हैं ना कि बराबर पैसों में मिलता है कैंटीन में हुआ आप समझ सकते हैं कि जो किसान है उस पर कितनी मेहनत पड़ती है एक तरह पर नेताओं को देख लीज़े आप लोग मैं इसलिए तो बोलता हूँ कि अगर आपको बहुत जल्दी पैसा कमाना है बड़ा आदिमी बनना है तो आपनो नेता गिरी में जाईए पॉलिटीसियन बन जाईए बहुत जल्दी पैसा कमालेंगे बहुत जल्दी पैसा कमालेंगे बहरत के पिधान मंत्री परस्त की सलाय पर ही अपनी सक्थियों का प्रेव करता है यानि कि कहने का मतलब है कि राष्पती साब के वल नाम मत्त की सक्ती होती है पिधान मंत्री इस मंत्री परस्त का पिधान होनता है अता मंत्री परस्त के पिधान की रूम में पिधान मंत्री अपने देश की सरकाल का सबसे महत्कून पदारिकारी होत जाता है और मैं सक्ती ए पिधानमंत्री के पास ही, ठीक है? जनसदी है, सासन में जरूरी है कि पिधानमंत्री को लोगसवा में बहुमत परापत हूँ और बहुमत का यह समर्थन भी पिधानमंत्री को बहुत सक्तिसाली बना देता है जैसा कि आप जानते हैं, 16 भी और 17 भी लोगसवा में नयद मौधी साब के पास काफी बहुमत है, अच्छा बहुमत है, इसके लिए वो कोई भी नेड़े लेते रहते हैं, 370 का देख लिए, और और भी कोई भी मामले देख लिए आप लोग, वो किसी की नहीं सुनते हैं, क्य 1989 से अनेक ऐसे आउसर आए, जब लोगसवा में किसी भी दल को भाहुमत नहीं मिलाए, अनेक राजनितिक दलों को तालमेल कर गटवन्दन बनाना पड़ा, जिसे लोगसवा में भाहुमत पराप्त हो, और इस परिस्तिती में जो नेता सहय हुई दलों को अधिकतर सुईकार होता है, वही पिदानमंती बनता है, उपचारिक रूप से जिस नेताओं नेताक लोगसवा में महमत का समर्तर पराप्त होता है, और राजपती उसे पिदानमंती इंडिकत होता है, और दिल्चस्विल की बात है, कि पिदानमंती आप सबंझे, गटबंधन फिरी में कोई न एक तरह से मतलब चुपा रहता है लालत चुपा रहता है इसलिए देखते होंगे आप लोग की जब मलाईदार मंतराले की बात आती है तो हर पार्टी कहती है कि मुझे होंगनिष्टी चाहिए मुझे बित मंतराले चाहिए मुझे रेल मंतराले चाहिए ठीक है समय से मुझे कि आप लोग देखते हैं लोग मंतरी बनना क्यों चाहते हैं इस कार्टून में साइद यह बताया गया है कि लोग सुख सुखधा उठाने के लिए मंतरी बनना चाहते हैं लेकिन तब किसी खास मंतरा उठाने के लिए होड क्यों मची रहती है एक तरह से आप समझ सकते हैं कि दूद मैंने मलाई की बात पीना अवसी के लिए लेकिन आप समझेए एक बात मैंने हमेसा बोलाया आप रोगों से कि आज की नेताओं में और आजादी की समय की नेताओं में जमीन आसमान का फरका आपको देखाई देगा क्या आप लाल बहादर सास्तरी के तुल्ला आज के मंत्री या पिधान मंत्री से कर सकते हैं मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा करिए आज के पिधान मंत्री की आप इन ही कह रहें कि बड़ी अच्छी पिसंसा हो जाए जब पिधारमंत्री लालबादर सास्तरी बनाए गए तो उस समय उनकी बच्चों ने कहा कि एक कार ले लिना चाहिए गूमने के लिए इसकूल जाने के लिए क्योंकि वो सरकारी कार उपयोग अपने धर परिबार के लिए नहीं करते थे Ohhh कि तो उन्होंने कार लिए उधार काली मतलब आप समझतें नहीं कि रिड़र आपलोग बाहते जीतेजी उस कार का भुकता नहीं कर पाए जो भी पैसा था उसका बादमें आपने देखा है उनके म आप समझेए एक बार वो सरपंच बढ़न गया, तो वो झुर्चुनल खड़ी कर लेता है वो नहीं नहीं का रही खोड़ी कर लेता है तो आज की नेताओं में उस समय की नेताओं में आप तुलना कर सकते, वो समझ सकते हैं कितना फ़ह nutrです कि अब सब समय जानते कि उसमाय कि हाधिए इंथ दिखाता रहता थे तकि आपने कर हो गो आपने करेंगे तो आप नो दिखा होगा कि कि सा्सत्री शाहाब ने कि इग नारा प्ली थिया जवन जय किसाम और कहा जाता है कि उस progressed और दिन इस आत्रोच जो एक दिन खाट एक दिन भूंक्डंआ की बात की गई तो उन्होंने सबसे पहले अपने घर में अपने बच्चों को भूंका राखा उसके बाद उन्होंने वो प्रियोगे एक तरह से medicine प्रिवार अपंगे आपने बच्चे पर अपलाई किया कि जब आंगे चलते हैं हम लोग, पिधान मंत्री तै करता है कि उसकी मंत्री पैसाद में कौन-कौन लोग मंत्री होंगे, पिधान मंत्री विमेन मंत्रियों में इस तरो मंतलायों का आवंटन भी करता है, मंत्रियों के उनकी वरिष्टता और राजनितिक महत्त है कि अनुसार मंत्री बिना कि यदि कोई व्यक्ति मंत्री या पिधान मंत्री बन जाता है तो उसे छह महीने की भीतर ही संसत के सदस्के रूम में निर्वाचित होना पड़ता है मैंने पहले भी आप लोगों से बोला है आप लोगों को याद है मैंने क्या गहाता कि आप भी मुखमंत्री या कोई मंत्री बन सकते हैं लेकिन छह महीने के भीतर आपको या तो लोकसभा या राजसभा में का सदस्क बनना अनिवार होगा अपलोग ने देखा होगा कुछ समय पहले महाराश्च में उद्रा ठाकरी मुकमंत्री बने हैं जब वो मुकमंत्री बने हैं ना वो भिधान परिषास्तित थे नहीं बेतान सभा की सबस्तित लेकिन 6 मेने के बाद आपने देखा है कि वो बिधान परिश्टा से चुने गए समाज ने आप लो तो ये बात है समीधान सवा में अनेक सदसों का विचार था कि मंत्रियों का चैन बिधायका को करना चाहिए ना कि बिधान मंत्री या मुफ मंत्री को मेरे देश्ट्री कोर से परांतों के लिए वो है सुईस परणाली सरवत्तम बिवस्था है जिसमें बिधायका कारपालिका को एक निश्चित समय के लिए चुनती है क्योंकि उसमें सभी हेतों का पितिनिदित होगा और विधाय का कोई दल यह महसूस ना कर सकेगा कि उसका पितिनिदित नहीं है वेगम इजाज रसूल ने कहा है एक बात और याद रखी जब हम लोग ने आपका तीसरा चेप्टर पड़ा था कि जो चुनाओ किस तरह से होते हैं वो पितिनिदित किस तरह से होते हैं तो उस चेप्टर को आप लोग जान लीजिए अगर आपको संद एकल सक मड़ी ये मत पड़ाली को जानना है एक सामन जा हो तो उस 10% के हिसाब से आपको सीटें मिलते हैं लोग सभा में लोग सभा चुनाओ में अगर आपको 10% बोट मिले हुए हैं टोटल तो आपके इस पास 10% सीटें होते हैं अभी आप देखते हैं कि अगर आपको 10% कई कई राजिमतिक दल हैं जिने 10% भी बोट मिल जाते हैं पर भी seatend hero रहती है उनकी, ठीक है, तो अभी आपके देश में हमारे देश में क्या लाग हुए, कि सबसे जानदा जिस उम्मीदबार को boot मिल रहे है, उसे को जिता धी जा जाता है, दूसरे को कितने मिल रहे हैं, कितने नहीं मिल रहे हैं, ये माहन नहीं रखता है, और ये भी से जाना आपको बोट मिलते हैं, वो 50% से कम भी रहते हैं, तब भी आप लोग चुने जाएंगे, ठीक है, मंतरी परस्त का आकार क्या होगा, कितने मंतरी रहेंगे, तो समिधान के एक आर्वेवे समिधान संसुदान अधिनियम 2003 के पहले, मंतरी परस्त का आकार समय की मांग औ क्योंकि तब मंतरी परस्त की संख्या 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 वर कोई पिती बंद ना था, या अनिक राज्यों में भी हो रहा था, अता समिधान का संसुदान करके एक विवस्ता की गई, कि मंतरी परस्त की संख्या लोग सभा या राज्यों में विधान सभा की कुल संख्या संख से अधेक मंत्री बरसत मंत्री नहीं होना चाहिए ठीक है एक सेधी सी बात और एक बात और याद रखिया आप लोग अभी आप लोग ने MP में एक घटना देखी होगी कि MP में आपकी Congress की सरकार थी लेकिन आपने देखा होगा सिंधिया वीजेपी पाली में जा मिले तो आपने सोची अगर सीमा ना रखी जाती तो वह 22 को मंत्री बना देती सिवरा सिंग चोहन बीजेपी ठीक है और यह आप लोगों ने देखा होगा आज कल एक नया चलंग चला हुगा है ओप मुख मंत्री या फिर आप कह सकते हैं कि ओप विधान मंत्री सबिधान में इसी कोई चाहते हैं कि हमें पिधान मंत्री बनना है या पिधान मंत्री बनना है तो ऐसी परिस्तिती में नेड़ाय ले सकते हैं कि चलिए आप मुख मंत्री बन जाए आप मुख मंत्री बन जाए उत्तरकदेश में एक दो आप देखते हैं उत्तरकदेश में आप देखते हैं उत्तर तें मुकमंत्री सायद आपके आंत्रकदेश में भी बनाए गए हैं, तो आप समझ तकते हैं कि यह राजन्यति गरी एक तरह से बात हैं, कोई समीधान की बात नहीं है, ठीप बिधायका वाली अध्याय में आप विस्ताल से उन तरीकों के बारे में पढ़ेंगे, जिन में संसत कारपालिका को नियंतित करती है, लेकिन हमें यह याद रखना चाहिए, कि संसतिय सासन की सबसे बड़ी विस्ता है, कि कारपालिका सतक रूप से बिधायका की नेंतर नोर द उत्तरदाई होती है, मंत्री परिशत, लोगसभा के पिती सामोहिक रूप से क्या होती है, वो तरदाई होती है, इस पर आधान का था है कि जो सरकाल लोगसभा में विश्वास हो देती है, उससे त्याट पत्र देना पढ़ता है, सामार नसीबात है, जब आप सोचिए सामोहिक रूप से सासन करती है, सामोहिक रूतरदायत मंत्री मंदल की एक जोड़ता की सिधान पर और आधार रहते है, इसकी भाहूना यह है कि एदि किसी एक मंत्री के विरुद्ध, भी आविश्वास पेस्ताव फारित हो जाये, तो सम्पूर मंत्री परिशत को ट्याग पर देना त्याग्पत् देना परता है क्योंकि एक दूसरे से सबी जुड़े हुए इसकार्त है Ambassador कि यदि कोई मंत्री मंदल की नीती या नेड़े से समत नहीं है, तो उसे उस नेड़े को सुषिकार कर लेना चाहिए, या तक त्यागपत दे देना चाहिए, जिस नेती के बारे में सामुविक उत्तरदायत को उसे मानना और उसे लागु करना सभी मंत्रियों की जरूरी है, भारत में पिधान मंत्री का सरकार में स्थान सर्वो पर ही है, यानि कि मैं तो आपके पिधान मंत्री साहब होते हैं, नहीं होते हैं, और बिना पिधान मंत्री के मंत्री पैसत का कोई इस्तित नहीं है, अब यासा तो आप लोगोंने कभी नहीं सुना होगा, कि पिधान मंत मंत्री नहीं है और मंत्री है पिधान मंत्री के पत का अभी तक निर्धारन नहीं हो पाया और पिधान मंत्री और मंत्री बना दिये गए या फिर आप राज्यों में देख सकते हैं कि मुख मंत्री बने नहीं अभी मुख मंत्री का निर्धारन नहीं हो और आपके वो मुख मं मंत्री या मंत्री मन ना दीए जैसा नहीं होता ना तो बिना मंत्री के मंत्री परशद का कोई मतलब नहीं है पहले आपने देखा होगा पिधान मंत्री बनते हैं पिधान मंत्री की सलाय पर मंत्री मंदल गठन होता है ठीक है मंत्री परसद तभी अस्तत में आती है, जब पिधान मंत्री अपने पत का सपत गहन करता है, और पिधान मंत्री की मित्यू या त्याक पत से पूरी मंत्री परसद ही भंग हो जाती है, जब किसी मंत्री की मित्यू हटाय जाने या त्याक पत की कारण मंत्री परसद में केबल एक अगर इस्थान खाली होता है और प्रघान मंतरी एक मंत्री वरस्त दूसरी राष्ट्पदी और संसत के इत करता है से की मंत्री टेफ हो जाती है तब आप की लिएद टेव का देखते है Plum कि दूसरी को किसी को पत रख जाता है या दूसरे को ऊख ब्लिया जाता है लेकिंगे जब पिधानमंतरी की ही डैत हो जाए तो आप देखते हैं के बारे में नेड़ा लेता है इस पिकार पिधानमंत्री की सक्तियों के अनेक स्रोत हैं जैसे आप देख सकते हैं मंत्री परिसत का पन्येतर लोकसवागनेतर अधिकारी जमाद पर अधिपत्र बीडिया तक पहुंच चुनाओं के दरान उसके इस्तित ब्यक्तित का उबार औ अभी आप सुनते होंगे पिधानमंत्री साब ने ये काम किया पिधानमंत्री इस देश की यात्रा कर रहे हैं किसी चुनाओं में आप देखते होंगे ये व्यक्ति की पावर इतनी होती ही कि उसी के नाम पर चुनाओं जीत लिए जाते हैं ऐसा माना जाता है कि 16 भी और 17 ल लेकिन पिधानमंत्री की सक्तियां और उनका प्रियोक ततकाली राजनितिक परिस्तिती पर नेड़े कलता है जब भी किसी राजनितिक दल को लोगसभा में बहुत मिला तब पिधानमंत्री और मंतिमंडल की सक्तियां निर्विवाद रहती हैं परन्तु जब राजनित दलो के कारण उन्हों नित्यात पत्य दे दिया या भी हटा दी गए इन घट नाओं से संसरीय सासन का कामकाज प्रभावित हुआ है और एक सबसे बड़ी बात अभी है कि आप समझे कि अगर पूरा भंबत मिला हुआ है तो कम से कम पांस साल दो रहेगी सरकार अगर गट बंदन सरकार कम हो लेकिन बहुमत होना चाहिए इस था ही चलनी चाहिए पांस साल तर ठीक है इस सिलसले में पहली बात तो यह है कि इन घटनाओं से पिधानमंत्री के चैन में राश्पती की विसरत अभिकार की भूमिका बढ़ जाती है गट बंदन की समय की बात कर रहा हूं दू एख होकर एक तरह से चुना गया है तो यह सार्फ चौप यह उपने रह सकते हैं भी आप देखते होंगे कि हमारे की प्धानमंत्री साहब को जानदा पहल्क नहीं होस किसी उनके घटक दल ने कहा कि वो हमें इस पर विचारधारा में सहमत नहीं है, वो कह देतें कि हट जाईए आप लोग, अगर आप सूचिए यही गटवंदन की सरकार होती, तो आप प्यधानमंतरी मनाते फिरते, अरे सर आप इस पर ऐसा काम करिए, या वीजेपी कहती कि ऐस करिए, तो ऐसा भी देखा जाता है, प्यधानमंतरी के अनिक विश्य सदिकार जैसे मंतरियों का चैन और उसके पाद इस तर या मंतराले के चैन का पर भी कुछ अंकुस लग जाता है, अगर गटवंदन की सरकार है, तो आप देखें कि कौन सा मंतराले किसे देना है, जो असना समय मंतरी मंदल के गटवंदन में क्यों लगा है? क्योंकि वहां गटवंदन की सरकार है, और नीतस कुमार साब के यलने नहीं ले फागा है कि किसे मंतरी बनाया जाए, किसे नहीं बनाया है? क्योंकि वह एक ना legalist के मुकमंत्री बने हुगए। सबसे जानद सीट है आप की किसके पास है? आरजडी के पास है, नहीं है कि वह बहुमत बना सकता है। साबित कर सके है। लेकिन BJP के सहयोग से, नीटिश कुमार मुकमंत्री बने हुगए। और बीजेपी, आप समझेए, बीजेपी के साथ कई और दल भी मिले हुए है उसमें, उस गठ मंदर में, तो इसलिए टाइम लग रहा है, अगर आप सोचे, नीति इसकुमार के साथ के पास अकेली बहुमत होता, तो वो 24 गंते के अंदर कह देती कि इसे इस मंत्राले का मंत्र इसे बनाया जाता है तो इस तरह यह आंकुस भी देखा जाता है, चौत्रा क्या हो सकता है, पिध्धान मत्री सरकार की नीतियों और कार्करों को भी अकिले देटता है नहीं कर सकता है। चुनाव के पूरों चुनाव के बाद विवन विचारधारा वाले अनेक राज़ितिक दल सहयोग करके सरकार बनाते हैं। सहयोगी दलों की बीच काफी बाचीत व समझोते के बाद ही नीतिया बंद जात पाती है। इस पूरी पिक्टिया में प्यधानमत्री को एक नेता से अधिक एक मद्धिस्त की बूंक्या नेभानी पड़ती है। मुकमंत्री विश्वास मत जीत कर भी खुछ नहीं है। बे कह रहे हैं कि विश्वास मत जीतने के पापजूद उनकी परेस्दानिया बरकरार है। क्या आप सोच सकते हैं कि यह बैसा क्यों करें गठ बंदन की समय कह रहे होंगे। एक उधारन आपको देखता हूँ इससे बड़ा अच्छा समझ में आ जाएगो आप लोगों को आप लोगों ने देखा हुगा बीजेपी की विचार दारा क्या है। एक तरह से आपके सकते हिंदूबादी है। उसने हमेसा कहा है कि राम मंदिल को मैं बनाओंगा। और उसने यह भी कहा है कि हम 370 भी अटाएंगे। आप समझ रहें। लेकिन आपने देखा हुगा जब गठवंदन की बात आए। जब गठवंदन की सरकारें चल रही थी तब इस तरह के नेड़ें नहीं लिए जा पाए। कि 370 भी अटाया गया हूँ अटल विहारी वाच्वी के समय आप लोग उन्हें नहीं देखा है। लेकिन पिदान नत्री साब के पास जब अपनी बहुमत हुई अकेले तम पर तब उन्होंने 370 को बटा दिया है आर्टिकल को जब गठवंदन की बात करा हूँ मैं तो आप समझ सकते हैं कि गठवंदन में कितना एक तरह से पावंदी रहती है। आप समझ रहे हैं यही है। तो इन सब को पॉइंटों को आप लोग याद रखिए जब भी गठवंदन की बात आती है कहीं पॉइंट लिखने के लिए आते हैं तो इनको आप लोग लिख सकते हैं या प्राजपाल के पास जैन्दा बिवेकादिकान सक्तियां होती हैं, बरहाल राज्यों के इस तरो पर भी संसादर दार्नात्मक विवस्था की प्रमुक सिध्धान लागू होती हैं, इसमें आप देखने के देखी, प्राजपाल के तरह एक तरह आप कह सकते हैं, कि मुकमंत्री होता है, और राश्टपती की तरह एक राज्य का नेदित करने के लिए कौन होता है, राजपाल होता है, लेकिन राजपाल के पास बिवेकादिकान, विस्थे सदिकार कुछ जाना है, राश्टपती से आपके, ठीक है, राश्टपती की तुल्ला में आपके राजपाल के प करें, केवल ब्यक्ति के तुरूप से इंडिश्टावान और विस्टिसनी लोगों का चैन करें, केवल सरकार की समत्कों का चैन करें, मंती बनने की ओड में सामिल ब्यक्तियों, राजनितिक तागत का अंदाजा लगा करें उनका चैन करता है, एक तरह से आप समझें, कि अगर गटबंधन की सरकार है, तो जितने भी आपके गटबंधन में दल सामिल होगों, उन सब से विचार विवस करना पड़ेगा, अगर आपकी अकेली दम पर पूरी सरकार आपके पास पहुमत है, तो आप अपनी ही पार्टी से एक तरह से विचार विवस करके पद्दे दिया अकसर देखा जाता है, आप लोग की कई नए चेहरों को भी पहली बार जीतते हैं, उन्हें भी मंत्री बना दिया जाता है, कई आप देखते हैं, बहुत पुराने होते हैं, उनलैनी भी भी नहीं बनाया जाता है, तो उनका अपना रहता है 這個 system, अपनेशाब से मंतरी बना सक कोई मिं मंतरालाई समाल सकते हैं आप लोग ऐसा भी नहीं है कि आप वित्मंतरी बनना चाहा रहे हैं और आप अर्थ-वस्था से ना जुरे हो आप लोग ने एकोनी मीना पड़ी हो तो ऐसा भी कई बात देखने को मिलता है कि जो अर्थ-वस्था के बारे में कुछ नौलेज नहीं होता है उसे उसे हमीवित्मंतरी मना दिया जाता है ठीक है अब बात करते है स्थाई कारपाल का और कर्वारे में समझ रहे हैं आप लो सिविल्स省 कोम मंतरियों के नेहे को कौन लागू करता है या नी कि बाल भीए कि उन्होंने तो काणूल बना दिये लिकिन उन्हे लागू कोन करवाता है? आप लोग करवाएंगे आचे जाके के हैं। परशियय के साथ में बिधाय का विधैका वि शीद नियंतित करती है या मनतरी की जिम्मेदारी नखियर्क दिया है कि वह जिलिदारी इन चारीय कि नौकल साही नीतियों पर विचार करते समय किसी राजनितिक द्रिष्टिकों और कसमर्थन नहीं करेगी, पैजया तंत में यह संभव हो है कि कोई पायटी चुनाव में हाथ जाए, और नई सरकार पिछली सरकार की नीतियों की जगए नई नीतिये अपना न चाहिए, ऐसी सेवग या फिर कोई सरकारी अधिकारी हो हमेशा पत पर रहता है, तो आप समझे इसलिए तो कह रहा हूँ, कारफाल कि आप भी इस सा साही का स्वरुप बहुत जयते हैं। या लग बात है कि आपके पास कम सक्तियाँ हैं, उनके पास मेंड zaten होती है। जब भी वो पास साल के लिए आते हैं, उनके पास जानद सक्तियां होती है। लेकिन जब नई सरकार आई, आपको यह मतलब नहीं रहता है कि कौन सरकार बहुत जटिल हो गया है इसमें अकिल भारतिय सेवा हैं, प्रांतिय सेवा हैं, इस्थानिय सरकार की करमचारी और लोक और करमों के तकनिकी और प्यवंद की अधिकारी समले थें हमारे समिना निर्माता गयर आलनेतिक और ब्यावसाय एक रोग से दक्ष पिसासनिक मसरी के महत्य को जानते थी बे सिविल सेवा या नोगवसाई की सदस्वों को बिना किसी भेदभाव की योगता के आधार पर चेंडित करना चाहते थी अता भालत सरकार के लिए सिविल सेवा के सदस्वों की भरती की फिक्रिया का का कार संग लोग सिवायों को संपा गया है ऐसे ही लोग सिवायों को राज्यों में भी बनाए गया है लोग सिवायों के सदस्वों को एक निश्चित कारकाल के लिए निफ्त किया गया है और उनको सरवोच नयालेक नयादीस के जाज के आदार पर ही निलंबित या आपदस्त किया जा सकता है ऐसा नहीं है कि पिधान मंत्री से आप चाहे हो किसी को भी हटा दें आप समझ रहें इसलिए तो एक तरह से संभिधाने निस्पक्ष एक संस्था बनाई गई है लोग सिवकों के लिए या राज में जो भी अधिकारी होते हैं उनके लिए यह सरकार यानि कि इनका राजनितिक पार्टियों से कोई लेना देना नहीं हो समझ रहें आप लोग इसलिए आप देखते होंगे कि एक सिवक अगर अपनी ओखात पर आ जाए तो नातों नीचे चने चबावा देता है या जो भी कहना हो आप कह सकते हैं मुसीवत में डाल देता है कई जगा आप लोगों को देखने को भी मिला होगा बहुत से बहुत आप क्या कर सकते हूं ठीक है ट्रांसफर करवाद होगे इससे जांगा आप क्या करोगे इसलिए आप देखते हैं कई अधिकारी हुए हैं आपके ठीक है दक्षिता और गुता को आधार बनाकर भरती की जाती है लेकर समिधान ये अभी सुनिश्चित करता है कि पिछड़े बर्गों के सास्ता समाज के सभी बर्गों को सरकारी नौकरसाही का हिस्सा बनने का मौका मिले इस उद्धेश के लिए समिधान दलित और आधिवाचियों के लिए अरक्षन की व्यूस्ता करता है बाद में महिलाओं और अरन पिछडी जातियों को भी अरक्षन दिया जाता है और इन प्रावधानों से यह सुनिश्चित होता है कि नौकरसाही में सभी समुखों का पित समझें कि एक पुलिस बाले से आफ लोग बात करने के लिए बड़े ड़ते रहते हैं लेकिन हकी करते हैं बैंक में आप जाते हैं तो लाइन में लगे रहते हैं अधिकारी कह देता है कि सरवर्ण खराब हो गया और आप दरहें से लॉट जाते हैं वह से वह कोई ऐसा नहीं कर रहें आप पर, अगर कुलिस बारे आपकी मदद करने के लिए आगे बढ़ते हैं तो वह आप पर ऐसा में कर रहें, उनका कर्टब है कि आपकी सेवा करना, वह आपके एक तरह से नोकर हैं, समझ सकते हैं आप लेकिन अलग बात है कि हमारे देश में इस तरह की विवस्था नहीं देखी जाती है अगर मैं कहता हूँ कि जो भी इस तरह के सेवक हैं और नौकर हैं इन दोनों की वीचे अच्छी से तालमिल बैठा रहे और दोनों अपने कर्षबों के पिदी एक तरह से जागरूख रहे हैं मैं कहता हूँ कि 90-92 वर्सनेट समस्याय खतम हो जाएं अभ कोई नेता है जिसकी अच्छी चलता है तो आप रेपोर्ट लिखवाने जाती है वह महिला तो उसके साथ दुर्विवहार उहां भी किया जाता है थाने में भी उसकी FIR नहीं लिखी जाती है आप समझ रहे हैं तो यह भेदभावत देखा जाता है अभी कोई गरीब है उसक के साथ कुछ भी मारपीट हो जाता है पड़ा सर्मा मतलब डरा हुआ जाता है वहां से लौटा भी दिया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि इतना मतलब ब्यवस्ता हो मतलब ठीक करना चाहिए आप देखते हैं कि पुलिस बाला देखता हूं कई जगे देखता हूं इस तरह की वे उस्ताहाप भी देखते रहते होंगे कि जब आपने देखा होगा कि कोई नेता आता है पुलिस बाले को गाली देखे चला जाता है फिर आप अधिकारी कोई भी अधिकारी है लेकिन वही गुसा आप कहा निकालते हैं कोई रिक्सा वाला ठेले वाला है वो अपना जैसे तैसे काम चला है जीवन गुजार रहा है आप उस पर बरसने लगते हैं उसे गाली सुनाने लगते हैं उसका ठेला फेग देते हैं आप उसका सामान भी भेख देते हैं, तो एक हमेसा देखा है कि हमेसा तागत पर विक्ती अपने से निचले पर अधिकार जवाने की कौसिस करता है, ना कि अपने से ऊपर, अगर दम है आप में तो आप उस नेता को अरेश्ट करिए, आप उसके बारे में कुछ भी करिए ना, आप करीब हों पर क्यों अत्याचार कर रहे हैं, कई जगे इस तरह का आपको भी अद्वाव देखने को मिल जाएगा, और देखते में रहते होंगे, भारती पिसासनिक सेवा, तथा भारती पुलिस सेवा, यानि कि IPS के लिए उम्मेदबारों का चैन्ज संगलोग सेवायों करता यह अधिकारी परांथी इस्तर पर सीज़स नौकरा सही की रीड होते हैं, आपको साहीद पता होता है, एक जले का जिला अधिकारी सेवाद्वावादारों कि सन्मद्ध कर दिया जाता है, और जहां हो ए राज सरकार की देखरेक में काम करता है, लेकिन आई एस अधिकारी और IPS अधिकारी केंद सरकार द्वारा नियुक्त होते हैं और विकेंद सरकार की सेवा में वापस जा सकते हैं सबसे मतमूर यह भी है कि केवल केंद यह सरकार ही नहीं उनके विरुद अनुसासनात्मक करवा ही कर सकती है इसका अधिकारी केंद सरकार की देख रेक और नियंतन में रहते हैं संग लोग सेवायक द्वारा नियुक्त आईएस और IPS अधिकारियों के तरिक्त राज की विसासन में राज लोग सेवायों द्वारा नियुक्त की अधिकारी अधिकारियों का भी उगदान होता है, जैसा कि हम आंगे, संगबाद वाली अधिया में पढ़ेंगे, कि नोगर साही कि यह विसे सकता, राजियों की पिसासन पर केंदीर सरकार की नेंतन को वजूद कर देती है, आप लोग देखते रहते हैं, ट्रांसफर में क्या रहता है, स केंदरी सिवाओं की बात कर आए तो भारतीय बिदेश सेवा और भारतीय सेवा, और अगर प्रांटीय सेवाओं के बात करें तो विक्करी करा अधिकारी है, ठीट, एayıख बीषयेश दीचरा हो, इस ने आमें सेबिन तक पहुंच थेinois और हैसी लिए आपका संगोख सेवा хочу के सब्सक्राइब वर आध्या ऩंता कि पर नोकर साही होती है कि आर अम सरकारी अध्यकारियों तक-पहुंचण से डरता है यह लोगों का आम कि अपने कारेयों के संपादन में राजनितिक हस्तिश्चेप से बचाने की कोई विवस्था नहीं की यह भी महसूस किया जाता है कि जनता के पिती नौकरसाही का उत्तरदायत सुनष्ट करने के लिए परयाप्त प्रावधान नहीं है मैंने बताया ना आप लोगों की राजनितिक हस्तिश्चेप होता है अब आप किसी स्टेट के मतलब आप सोचिए किसी जले के कलेक्टर बना दिये गए तो आप देखते हूंगे कि आपका जुकाओ राजनितिक पार्टी की तरब रहता है इसमें कोई दोराय नहीं है डारेक् कही है लेकिन इंडारेक्ट तो आपको देखने को मिलेगा माली जे उपर से कोई योजना बेजी जा रहे है राजी गंदी और अटल विहारी बाच्पी ने एक बड़ी अच्छी कहवत कही थे कि मैं उपर से एक रुप्या भीजता हूं नीचे बारह पैसे पहुचते हैं ब कर दो क्या वुत जैकान फृप्या कि आप देखें के अभी सर्वैंच को चुनली आजाता है क्या काम आ रहा है क्या ने आए डिया किसी को मेंने और जिन मैंसे यह आरा है वह सर्वन सही डखाशा जाते हैं सचिव साहब ड़ी मादिय एक आपका जो ही एक तरह से तैसीली द रहेगी कहां क्या बेवस्ता हो रही है तो आप समझे कि इतना ची सुगिधा रहेगी लेकिन आपने देखा होगा तैसिल दाज साहब अपने मज़े में रहते हैं और सरबन साहब अपने मज़े में रहते हैं और सबका अपना-पना पहुंचता रहता है टाम टाइम टाइम पर माल पानी. पर यह है, आसा की जाती है कि सुचना का अदिकार जैसे कदम नोकर साही को और अधिक उत्तर दायत और सबिदन सिल बना संगेगे. ये सुचना का अदिकार एक तरह से इसलिए लाए गया था, कि माल ले जीए कि आपके पंच्यात है, वहां क्या काम आया है आपके लिए क्या यह जुजनाय का इन इस करनी पड़ी, कितने लोगों ने अपनी जान दी हुई है, कितने लोग इसके लिए सहीद हो गए है, कितनी यातनाई ज़िलने पड़ी हैं, कितनी मुसीबतों से गुजरना पड़ा, इसका सायद आप अन्दाजा नहीं लगा सकते हैं, और आपकी नजरों में इसकी कीमत नहीं होती है, वो सही कहते हैं कि वो आसानी से मिली हुई कोई चीज की कीमत नहीं होती है, जब अपनी महनत पर अपनी दम पर उसे लिया जाता है उस चीज को, तो मालू चलता है कि इसमें कितनी महनत होती है, समझ रहे हैं आप लोग, लोग पाल आपको मिला हुआ करेकार की अपयों कीया रिए गया एक संथा दिया गया है जो गालोगतान्त्री नेंतर्ण के आफसक्टता बढ़ जाती है हमारे संविन्हा निर्माताओं की दूर देशटी ही थी उन्होंने कारपालिका को विदाय का नेंतर्ण नेंतर्ण और देख रेक में रखा और इस पेकार एक संसदी कारपाल का कचैन किया गया है, समय से मर पर होने वाले चुनाव सर्थियों के प्रेयोग पर समीनानिक अंकुज और लोगतांते राजिनिती ने सुनिश्चित किया है कि भारत में कारपाल का अनुद्तरदाई ना हो, आप तो आप ताना साही दिखाएंगे, क्योंकि आप जन्ता की पिती जवाबदे ही नहीं है, यहां हमारे देश में देखेंगे आपो, माली ये पिदान मंत्री ताना साही रभईया रखते हैं, तो अंगली पांसाल बाद होने हटा दिया जाएगा, कुछ नहीं उखाड पाएंग आप समझे, उस समय उन्होंने सोच लिया होगा कि इस तरह का दुप्यूप किया जाएगा, और इस तरह के हमें प्राधन रखना चाहिए, यह भी आप लोग देख रहे होंगे, कि आप समझे कि हमारे भारत में कितनी रियासत ने थी, सब अलग अलग होना चाह रही थी, आप को विभेन धरम मिल जाएंगे, जातिया मिल जाएंगे, समझो मिल जाएंगे, कई भासाएं बोलने बाले मिल जाएंगे, फिर भी हम लोग एक कड़ी के रूम में जुड़े हुए है, जब हम लोग आजाद हो रहे थें, 1947 की बात करहों में, तो कई देशों के दौरा कह कई लोगों के दौरा खा गया कि भारत के कई टौकड़े हो जाएंगे, और हकीकत भी थी, क्योंकि सही रियासतों के अपने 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 अलग होने के चाहते थे, लेकिन फिर भी हम लोग एक हैं, तो उसका एक पर ऐसे कारण है, समिधान, हो सकता है कि आपको और इसकी PDF भी आपकी टेलिग्राम पर डाल दी थी, वहांसे डाउनलोड कर लिजे और रख लिजे आप लोग, और अगर आपको खरीदना है तो खरीद लिजे बाजार से जहां भी मिलती हो, और अगर नहीं है सो विधाप के पास, तो इसे ही डाउनलोड करके फ़र्चते रह